Hello friends, welcome to Mast Dishes. आज हम बनाएँगे बहुत ही डिफरेंट तरीके से sewaiyan, बिल्कुल क्रीमी सी और कैरेमलाइज करके बनाएँगे। इनका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही yummy लगती है खाने में। चलिए फिर देख लेते हैं कैसे बन के तैयार होती है। ये भी पैन में हमने थोड़ा सा घी लिया है, इसमें डाल देंगे ये अपनी sewaiyan. इनको इस तरह से चलाते हुए गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। अभी ये आप देख सकते हैं ये अच्छे से गोल्डन ब्राउन हो चुकी हैं। अब इनको हम निकाल लेंगे। फिर उसी पैन में लेंगे शुगर। शुगर आप अपने टेस्ट अकॉर्डिंग डाल सकते हैं, जितना मीठा आपको पसंद है। इसको इस तरह से चलाते हुए मेल्ट कर लेंगे। ये भी आप देख सकते हैं मेल्ट हो चुकी है शुगर। अब इसी तरह से चलाते हुए दो से तीन सेकंड में इसका कलर अच्छे से ब्राउन हो जाएगा। ये देखिए ब्राउन हो चुका है, ये अच्छे से कैरेमलाइज हो चुकी है। फ्लेवर बहुत ही अमेजिंग आता है। ये हमने 250 ml के करीब दूध लिया है। इसको अच्छे से मिल इस तरह से चलाते हुए मिक्स कर लेंगे। जैसे जैसे दूध हमारा गर्म होगा वैसे वैसे चीनी हमारी इसी में घुल जाएगी आराम से। ये अभी हमने साबूदाना ले लिया है, ओवरनाइट सोक किया हुआ। ये देखिए अच्छे से फूल गया है। अब इसको हम इसी दूध में डाल देंगे। इससे बहुत ही क्रीमी टेक्सचर आता है सेवइयों का। इसको भी दो से तीन सेकंड तक एक उबाल आने तक अच्छे से पका लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे sewaiyan जो हमने फ्राई करके रखी हुई थी, इनको भी डाल देंगे और इनको मीडियम टू लो फ्लेम पे अच्छे से दो से तीन मिनट तक आराम से पका लेंगे। इस तरह से हम चलाते हुए पकाएँगे जिससे कि ये पैन में हमारे लगे नहीं। इनको एक भी मिनट के लिए बंद नहीं करेंगे, नहीं तो ये पैन में नीचे चिपक जाएँगी, फिर टेस्ट बहुत ही ख़राब आता है इनका जलने का। ये अभी आप देख सकते हैं ये पक्के हमारे तैयार हो चुके हैं, कितना क्रीमी सा टेक्सचर आ गया है। ये बहुत ही yummy लगते हैं खाने में। अब इसमें हम डाल देंगे इस स्टेज पे ड्राई फ्रूट्स कुछ कटे हुए, इनको भी डाल के अच्छे से मिक्स कर देंगे इसमें। आप चाहें तो अपनी पसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं इनमें। अब ये बिल्कुल सर्व करने के लिए तैयार हैं। अब इनको हम सर्व कर लेंगे। ये देखिए ये बहुत ही yummy और tasty लगती है खाने में, बिल्कुल डिफरेंट टेस्ट आता है इनका। आप चाहें तो इसमें मलाई भी ऐड कर सकते हैं, उसका भी टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिएगा। फिर।